Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम धोती पैंट की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। अभी यहाँ पर ये जो फोल्ड साइड है, यहीं से हम बेल्ट के लिए कपड़ा निकाल लेंगे। तो बेल्ट हम सिक्स इंच का बनाएँगे तो उसमें हमें दो इंच का मार्जिन ऐड कर लेना है इलास्टिक के लिए और जॉइंट करने के लिए। तो यहाँ पर एट इंच हमारे बेल्ट की लेंथ होगी तो उसे हमें कट करना है। तो यहाँ पर ये फैब्रिक डबल फोल्ड में है तो एट का हमें हाफ लेना है, फोर इंच पे हम मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। और अभी हम इसकी यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बेल्ट की कटिंग कर ली है। ओपन करेंगे तो ये हमारा एट इंच लंबाई का बेल्ट है। अभी इसको हम साइड में रख लेंगे। उसके बाद जो बचा हुआ कपड़ा है उसको हमें ट्रायंगल में फोल्ड करना है इस तरह से। अच्छे से फोल्ड कर लेंगे, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे, इस बात का ध्यान देना है। तो देखिए हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर अभी जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है इसको हम कट करेंगे। तो इस तरह से ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा बच गया है। अभी यहाँ पे जो ओपन साइड है इसको हम अपनी तरफ कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसको रखा है। यहाँ पे देखिए ओपन साइड अपनी तरफ है। तो यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। सबसे पहले हम लेंथ के लिए निशान लगाएंगे यहाँ से। तो रेडी लेंथ है थर्टी एट इंच, उसमें से हमने सिक्स इंच का बेल्ट कट कर लिया है। तो थर्टी एट माइनस सिक्स करेंगे तो वो हो जाता है थर्टी टू इंच। तो यहाँ पर थर्टी टू में हम और दो इंच का मार्जिन ऐड कर लेंगे नीचे से फोल्ड करने के लिए और ऊपर जॉइंट करने के लिए। तो हम यहाँ पर थर्टी फोर इंच लेंथ ले लेंगे। तो यहाँ पर हमें थर्टी फोर इंच पे निशान लगा लेना है। उसके बाद यहाँ से इसको कट कर लेंगे। तो लेंथ हमें नीचे से ही मार्क करनी है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। अभी हम यहाँ पर आसन के लिए निशान लगाएंगे। तो आसन के लिए मैं आपको सबसे आसान सा फॉर्मूला बता रही हूँ। तो जितना भी आपका हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस उसमें फोर इंच का ऐड करना है लूजिंग। तो हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है नाइन इंच, प्लस उसमें फोर इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो वो आ जाएगा थर्टीन इंच। तो यहाँ पर हमारा आसन हो गया थर्टीन इंच।
तो सिक्स इंच हमारा बेल्ट में है तो सिक्स इंच ऊपर की तरफ रखेंगे इंची टेप को। उसके बाद थर्टीन इंच पे हमारा आसन है तो वन इंच हम मार्जिन ले लेंगे, सिलाई मार्जिन, और फोर्टीन इंच पे हम निशान लगा लेंगे। तो ये बहुत ही आसान सा फॉर्मूला है आसन निकालने का। अभी यहाँ पर हम दो इंच पे मार्क करेंगे गोलाई देने के लिए और इस लाइन को हम सीधा करेंगे और अभी यहाँ पर हम गोलाई दे देंगे। अभी बॉटम में हमें नीचे से साढ़े सात इंच पे मार्क करना है, सेवन पॉइंट फाइव इंच पर। तो इसको हमें कट नहीं करना है, इसको हमें ऐसे ही रखना है। यहाँ पर सिर्फ हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। तो ये हमारा ऐसे ही रहेगा बॉटम। अभी इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी यहाँ साइड में जो कोना है यहाँ पर हमें डेढ़ इंच पे मार्क करना है। तो स्ट्रेट डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे हम 1.5 इंच पे और इसकी कटिंग करेंगे। तो अभी हम इसको ओपन करेंगे। तो ये हमारे दो पार्ट्स हैं, तो दोनों को हम अलग-अलग रखेंगे। सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए हम इसको फोल्ड करते हुए रखेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को फोल्ड करते हुए रखा है। सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रखी है। उसके बाद यहाँ पे साइड में जो हमने डेढ़ इंच का कट किया था इसे हम स्टिच करेंगे और दूसरे साइड में भी हम स्टिच कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों साइड में इसको स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें प्लेट्स डालनी है, तो प्लेट्स डालने से पहले हम बेल्ट रेडी करेंगे। तो ये बेल्ट हमने निकाल लिया था, ये देखिए इसको हम फोल्ड करके रखेंगे। अभी बेल्ट की जो लेंथ थी वो हमने एट इंच ली थी। तो अभी हमें इसकी विड्थ लेनी है। तो विड्थ के लिए जितना आपका हिप का साइज़ है उसको टू से डिवाइड करना है और उसमें पाँच इंच लूजिंग ऐड करना है। तो मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको टू से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाएगा एटीन इंच, प्लस उसमें हम पाँच इंच लूजिंग ले लेंगे तो वो आ जाएगा ट्वेंटी थ्री इंच। तो यहाँ पर ये हमारा ट्वेंटी वन इंच ही है।
तो यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा कपड़े को जॉइंट लगाना होगा और इसकी विड्थ ट्वेंटी थ्री करनी होगी। तो सबसे पहले ये जो जॉइंट है इसको हम कट कर लेंगे। दोनों बेल्ट्स को अलग अलग करेंगे तो हमें प्लेट्स डालने में आसानी होगी। अभी ये कपड़ा लिया है हमने जो बचा था, इसको हम हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे और ट्वेंटी थ्री इंच पे निशान लगा लेंगे। अभी इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने बेल्ट के लिए जॉइंट निकाल लिया है। अभी इसको स्टिच करेंगे। तो इसे हमें इसके ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच करना है। तो इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। तो हमारा ये बेल्ट रेडी हो गया है। अभी हम प्लेट्स डालेंगे। तो अभी ये जो दो पार्ट है इसमें से एक पार्ट को हम साइड में रखेंगे। तो इसको हमें ओपन करके रखना है। और यहाँ पे जो हमने डेढ़ इंच का स्टिच किया था यहीं से हमें प्लेट्स डालना शुरू करना है। तो प्लेट्स का मुंह हमें जो हमने सिलाई लगाई है उसी की तरफ रखना है, क्योंकि ये हमारा साइड में आएगा। और यहाँ पर पिंस लगाते जाएंगे। तो ये जो प्लेट्स है ये मैं यहाँ पर एक से सवा इंच तक की बना रही हूँ। तो इस तरह से हमें प्लेट्स डाल लेनी है। और अभी ये जो दूसरा साइड है इसमें भी हमें प्लेट्स डालनी है। तो यहाँ पे भी हमें प्लेट्स का मुंह जो हमने सिलाई लगाई थी डेढ़ इंच की वहाँ पर करना है। तो इस तरह से हमें प्लेट्स डाल लेनी है। तो देखिए हमने इसमें प्लेट्स डाल ली है। अभी जो हमने बेल्ट कट किया था इसको हमें यहाँ पर रख के चेक कर लेना है। तो यहाँ पर ये दोनों पार्ट एकदम बराबर है।
अभी हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और सेम इसी तरह से जो दूसरा पार्ट है उसमें भी हमें प्लेट्स डाल लेनी है। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स में प्लेट्स डाल ली है। अभी हम बेल्ट को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे, सीधी साइड अंदर की तरफ रख के हम इसको स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी बेल्ट को सीधी साइड में टर्न करेंगे। तो इस तरह से हमारा बेल्ट अटैच हो गया है बहुत ही आसानी से। अभी हम दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर उल्टा रख लेंगे। सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और आसन में सिलाई लगा देनी है। तो हमने आसन में दोनों साइड के सिलाई लगा दी है। अभी इसको बीच से पकड़ते हुए हम इस तरह से रखेंगे। अभी हमें इसके बॉटम को फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखिए हमने कट लगाया था, तो उतने ही पार्ट को हमें इस तरह से हल्का सा डबल फोल्ड कर देना है। तो देखिए जितना हमने कट लगाया है उतने ही पार्ट को हम डबल फोल्ड करेंगे। तो मैं आपको मशीन पे स्टिच करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से कॉर्नर को डबल फोल्ड कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है दोनों साइड में। अभी इसका जो सेंटर है उसमें हमें स्टिच करना है। तो हमने सेंटर को स्टिच कर लिया है। अभी ये हमारा ओपन है, इसके अंदर से ही हमारा पैर जाएगा। अभी हम बेल्ट बनाएंगे तो बेल्ट में हम इलास्टिक लगाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक हाफ इंच का फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सवा इंच तक फोल्ड करेंगे, क्योंकि इलास्टिक की विड्थ मेरी वन इंच की है तो हम सवा इंच तक का फोल्ड करेंगे पूरे राउंड में और थोड़ा सा ओपन छोड़ेंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर थोड़ा सा ओपन रखा है। अभी ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने 28 इंच की ली है। जितना आपका कमर का साइज़ है उससे आपको दो इंच माइनस करके लेना है। तो मेरा कमर है 30 इंच, तो हमने 28 इंच का इलास्टिक ले लिया है। अभी एक सेफ्टी पिन लेंगे और इलास्टिक में लगा के हम इलास्टिक को अंदर पास करेंगे। तो एक साइड से डाल के हमें दूसरे साइड से इलास्टिक को बाहर निकाल लेना है।
तो इस तरह से हमने इलास्टिक डाल दिया है। अभी इलास्टिक को ओवरलैप करके स्टिच करना है। तो हमने इलास्टिक को स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको अंदर करेंगे और जो ओपन है इसको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमने इलास्टिक लगा लिया है। तो इस तरह से ये हमारा dhoti pant रेडी हो गया है। तो पहनने के बाद इसका लुक इस तरह से आया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.